हेलो फ्रेंड्स, मैं शालिनी और आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए भंडारे वाले Kashiphal की sabji. जब आप भंडारे में Kashiphal की sabji खाते हैं तो आपको बहुत टेस्टी लगती है ना, पर आप सोचते हैं कि घर में हम तैयार करते तो इस तरीके की सब्जी तो नहीं बनती है। फ्रेंड्स, आज हम बिल्कुल वैसे ही सब्जी बनाकर तैयार करेंगे। देखिए, इसे बनाने के लिए 200 ग्राम Kashiphal ले लीजिए। Kashiphal किस तरीके का लेना है सबसे पहले तो ये देख लीजिए, क्योंकि Kashiphal अच्छा होगा तभी सब्जी अच्छी बनेगी। सबसे पहले तो गहरे रंग का छिलका होना चाहिए Kashiphal का, और जब आप इसके छिलके पे नाखून गड़ाएंगे तो बहुत आसानी से नाखून छिलके के अंदर चला जाना चाहिए। यहाँ पर जब आप गूदे में नाखून गड़ाएंगे तो उसमें भी नाखून आसानी से गड़ जाते हैं। वाइट कलर का हमें Kashiphal लेना है, पीले रंग का Kashiphal नहीं लेना है, क्योंकि पीले रंग का जो Kashiphal होता है वो पका हुआ होता है। कच्चे Kashiphal की सब्जी बहुत अच्छी बनती है। तो यहाँ पर मैंने Kashiphal के छोटे-छोटे पीसेस कर लिए हैं, साफ़ पानी से इसे धो लिया है। तो हमें Kashiphal किस तरीके का चाहिए सबसे पहले तो ये देख लेना है। उसके बाद यहाँ पर आधी अमिया के छोटे-छोटे पीसेस कर लेने हैं। तीन मोटी-मोटी हरी मिर्चें हैं, इनके भी हमें रफली चॉप कर लेना है, यानी मोटे-मोटे पीसेस कर लेने हैं। अब मोटे तले की कढ़ाई में तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल डालिए। जब तेल गर्म हो जाए तो आधा चम्मच इसमें डाल दीजिए danamethi। danamethi में ही Kashiphal छुपता है। अब डाल दीजिए चौथाई चम्मच काला जीरा। जीरा नहीं डाला जाएगा इसमें, काला जीरा डाला जाएगा। चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा टीस्पून धनिया पाउडर और चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि हमने इसमें हरी मिर्चें भी डालनी हैं। अब Kashiphal डाल देंगे, मिक्स कर लेंगे। अब डाला जाएगा नमक स्वादानुसार। नमक इसमें जितना ऑर्डिनरी आप खाते हैं उससे थोड़ा सा तेज डालिएगा। मिक्स कर लीजिए और इसे लगभग पाँच मिनट ढक कर के पकाएंगे कम आंच पर। पाँच मिनट हो गए हैं, सब्जी को चेक कर लेते हैं। तो देखिए Kashiphal थोड़ा सा पक चुका है। इसे पहले तो चला लेते हैं क्योंकि तली में ये चिपक भी सकता है, इसलिए इसे बीच-बीच में चलाना ज़रूरी है। अब डाल देंगे इसमें कटी हुई amiya, रफली चॉप की हुई हरी मिर्चें, मिक्स कर लेंगे और इसे वापस से ढक देंगे और कम आंच पर सब्जी को पकाएंगे जब तक कि हमारी सब्जी बनकर तैयार ना हो जाए। बीच-बीच में चलाते भी रहेंगे। तो देखिए हमारी सब्जी बनकर तैयार है। तेल छोड़ना शुरू हो गया है, चारों ओर सब्जी ने तेल छोड़ दिया है। Kashiphal भी अच्छी तरह से गल गया है, पक गया है। तो अब इसमें डाला जाएगा ऊपर से कश्मीरी लाल मिर्च, गरम मसाला साथ में एक चम्मच चीनी। चीनी डालने से Kashiphal का काफ़ी अच्छा टेस्ट हो जाता है। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी बहुत ही टेस्टी भंडारे वाली सब्जी बनकर तैयार है। तो अब गैस को बंद कर देते हैं, उसे सर्व करते हैं। इस गर्मा गर्म सब्जी को पूड़ी के साथ, चपाती के साथ आप एंजॉय कीजिए। बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। आप इसे ज़रूर से बना के ट्राई कीजिएगा। आपको आज की ये सब्जी बहुत पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, यदि आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल shalini jain को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए राइट में दिए हुए बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए, जिससे मैं जब कभी भी कोई नई recipe अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँच जाए। तो फ्रेंड्स, इसी तरह नई recipe में आपके साथ फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।